हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताने जारी हूं प्लेन कमीज में रिबन और लैस के साथ डिजाइन बनाना उसकी लिए पहले मैंने अपनी मेजर्मेंट के उसार कटिंग कर ली है और उसके बाद सिंपल राउंड नेक बना लिया है उसकी बाद हम इस शर्ट का फ्रंट पीस लेंगे और उसकी एक सेंटर लाइन निकालेंगे और उपर से हम अपनी रिक्वाइड लेंद प्लेस हाफ इंच का मार्क लगा करके बॉटम से भी फोल्डिंग की लाइन लगा लेंगे उसकी लगाएंगे और इधर भी लाइन लगाएंगे वहोगा हमारे इसुल्डर लाइन काा हाफ 5 में हाफ में पॉनिक्त लगांगी और शोल्डर मेरी फाइव एंड़ंद हाफ है तो मैं ऐसे दो के इसावरं लगाएंगे जब सेंटर से हमारी ये दोनों नाइवे इक्वल डिस्टेंस पर होनी चाहिए सेंटर से इक्वल डिस्टेंस पर मार्क लगाने के बार हम टॉप से 10 इंच पर एक मार्क ऐसी इस लाइन पर लगाएंगी और दूसरा मार्क भी दूसरी लाइन पर लगाकर कि इसको ऐसे भी मैच कर देगे अब हम यह बैट रोल से बैठ लेंगे वो होगी हमारी इस लेंद से वन इंच एक्स्ट्रा और ऐसा हम दो पीसिस में कट करेंगे अब इन दों पीसिस को हम एक्स्ट्रा फैब्रिक पर रख करके पहले पेस्ट करेंगी और बीच में से इसकी कटिंग कर देंगे दोनों साइड आफ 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 इंच फैब्रिक छोड करके मैं इसको पीस्ट करके नेक्स्ट प्रूसीड करतीं कि दो पीसिस यह पेस्ट करने के बाद हम यहां से यहां तक इस लाइन को भी ना पेंगे सेंटर से और इससे भी वर्ली टेक्स्ट्रा हम एक और पीस कट करकी इसको भी पेस्ट कर लेंगे अब उसकी बाद हम हम इसकी राइट साइट में लेंगे और यह हमारी बुकरम दिखाई दे रही है इसके उपर हम वन वन इंच के मार्क लगाएंगे ऐसा हम दोनों साइट लगाएंगे इस साइट भी और इस साइट भी वन इंच केप देखके मार्क लगाने के बाद हम इन तीनों पीसिस पे लाइंज भी ड्रॉ कर लेंगे उसकी बाद हम यह रिबन लेंगे और इससे बुक्रम से थोड़ा एक्स्ट्रा दोनों साइट ले करके इसकी कटिंग कर देंगे और ऐसे पीसिस काट करके हम इन लाइंज पे ऐसे इसको स्टिच कर लेंगे सिंपनी ऐसी और यह स्टिच करने के बाद मैं नेक्स्ट प्रोसीड करती हूँ इस परकार हम सारी रिबन्स को अटेच कर लेंगे यह करने के बाद मैं नेक्स्ट प्रोसीड करती हूँ रिबन को स्ट्रिप की तरह जॉइन करने के बाद अब हम इस रिबन को इसका सेंटर निकालेंगे और इस सेंटर लाइन से ऐसे मैच करके और इसके नीचे यह लैस लगा करके ऐसे इसको स्टिच करेंगे यहां से यहां तक सेंटर में यह स्ट्रिप को इस परकार फिक्स करने के बाद अब हम साइड में भी इसी परकार इसका सेंटर निकालेंगे और सेंटर को ऐसे इस लाइन से ऐसे मैच करेंगे और इस परकार से इसको यहां पर फिक्स करेंगे और इसकी लैस हम जैसे अपर साइड में हमने लैस ने लगाई तो इसके हम इनर साइड में लैस ने लगाएंगे इसके आउटर साइड में लैस को ऐसे इसके बीच में लगा करके सिंपली इसको स्टिच करतेंगे मैं एक साइड की आपको ये सिलाई लगाने के बाद ये लैस की स्टिचिंग करना बताती हूँ प्रेश्ट में लैस कोष्द्टे इसके सिलाजर सिला आपको ये लैसे जह बहां हां जालर से की अव्रवार साइब में जालर से को ये राद में लैस को अष्टेंगे लैस लगाने के बाद इसी प्रकार दूसरी साइड भी हम यह स्ट्रिप लगाएंगे और साइड में लैस लगाएंगे यह कंप्लीट करने के बाद मैं इसके पिक अपलोड कर दूंगी अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें अगर आप इस चैनल पे न नए कटिंग या एक नए स्टिचिंग आसान तरीके से समझाओंगी धन्यवार कि अपलोड़ कि अपलोड़ ओओने कि एह लख भूप में लूड़ू आप बाद में अपलोड़े आसान ए्मार आपकोर नीवार